हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम आज हम बहुत ही अच्छी सी और इंटरेस्टिंग स्टोरी लेके आए हैं। स्टोरी का नाम है The Eagerness of a Barber. The eager eagerness means उत्सुकता, ऑफ का अ बार्बर, बार्बर मीन्स नाई जो बाल काटते हैं, तो बार्बर की उत्सुकता, नाई की उत्सुकता। तो चलिए हम अपनी स्टोरी को शुरू करते हैं। There lived a Brahmin in Ayodhya. There वहाँ, लिव्ड रहता था, अ एक, ब्राह्मण ब्राह्मण, इन में, अयोध्या एक ब्राह्मण अयोध्या में रहता था। He was in poverty stricken situation. He वह, वाज था, इन में, पॉवर्टी गरीबी, स्ट्राइकन मतलब पीड़िता दुखी, सिचुएशन मीन्स स्थिति। वह गरीबी से गरीबी से उसकी जो स्थिति थी गरीबी से त्रस्त थी। He could not maintain his family due to lack of money. He वह, could not नहीं कर सकता था, मेंटेन मतलब कायम, his family अपने परिवार को, due to due to means कारण से, किसी कारण से, ड्यू टू का मतलब होता है कारण से, lack of money, lack of money means मतलब पैसे का अभाव, लैक ऑफ मतलब अभाव होना, पैसे का अभाव, मतलब उसकी जो फैमिली को अपने ठीक ठाक से नहीं रख पाता था क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे रहने के लिए, खाने के लिए। He was a hard core devotee of Lord Shiva. He वह, वाज था, a hard core, hard core means कट्टर, मतलब हार्ड कोर मीन्स कट्टर होता है, किसी चीज़ में पूरी पूरी तरह से मग्न होना। Devotee of Lord Shiva, devotee means भक्त, ऑफ का लॉर्ड शिवा, वह लॉर्ड शिवा का, भगवान शंकर का बहुत ही कट्टर भक्त था, बहुत ही अच्छा भक्त था। Though he lived in poverty stricken situation, तब भी, दो मीन्स तब भी, हालांकि, ही लिव्ड, ही वह, लिव्ड रहता था, इन में, पॉवर्टी गरीबी, स्ट्राइकिंग से गरीबी से त्रस्त स्थिति में तब भी वो रहता था। He always he always he वह हमेशा, ऑलवेज मीन्स हमेशा, एंड और often sent offerings to Lord Shiva.
ही ऑलवेज वह हमेशा, एंड और ऑफन मीन्स हमेशा, बहुधा, बहुधा बार बार, सेंट, सेंट मतलब भेजना, देना, ऑफरिंग मतलब ऑफरिंग मीन्स यहाँ पे एक तरह से भेंट देना, ऑफ टू लॉर्ड शिवा, वो हमेशा ही कुछ न कुछ भेंट भगवान शंकर को चढ़ाता था, चाहे जिस स्थिति में रहे उसे भगवान शंकर को कुछ न कुछ चढ़ाना रहता ही था, भेंट जरूर चढ़ाता था, प्रसाद जरूर ही चढ़ाता था। Lord Shiva realised that his devotee was poor. भगवान शंकर रियलाइज्ड मतलब आभास, आभास किए, मतलब महसूस किए, दैट की his devotee, his devotee उनका भक्त, वाज पुअर, वाज पुअर उन, उनका भक्त क्या है, गरीब है। उसने भगवान शंकर ये अनुभव किए। But he was very happy seeing the benevolence and humble nature. But परंतु ही वाज वेरी हैप्पी, वो बहुत खुश हो गए, खुश थे, seeing the benevolence and humble nature. Benevolence means होता है उदार, उदार, एंड हम्बल मतलब नम्र, नम्र नेचर स्वभाव। भगवान शंकर बहुत खुश हो गए ये देखते ही, खुश थे ये देखते ही कि वो जो ब्राह्मण था वो बहुत ही उदार था और उसका नेचर बहुत ही नम्र था, मतलब अच्छे, उसका स्वभाव बहुत ही अच्छा था, अच्छा था, चाहे वो जितनी भी गरीबी झेल रहा हो। One day Lord Shiva came in front of the poor. One day एक दिन, लॉर्ड शिवा शंकर भगवान केम आए, in front of him, in front of the poor, in front of मतलब सामने आना, in front of, in front of means सामने आना, द पुअर किसके, गरीब के, उस गरीब ब्राह्मण, ब्राह्मण के सामने आए, उस गरीब ब्राह्मण के सामने एक दिन शंकर भगवान प्रकट हुए। हाँ, एंड सेड और कहा, डियर ब्राह्मण मतलब प्रिय ब्राह्मण, I am happy to see your devotion. I am happy मैं खुश हूँ, टू सी ये देखकर, योर डिवोशन मैं खुश हूँ ये देख तुम्हारी भक्ति, डिवोशन मीन्स भक्ति, तुम्हारी भक्ति को देखकर क्या हूँ मैं खुश हूँ। If you wish anything, if यदि यू तुम विश इच्छा करते हो, एनीथिंग कुछ भी, यदि तुम कुछ भी इच्छा करते हो, I will grant it, I will grant it, I will grant it मतलब मैं मान जाऊंगा, उसे मैं मान जाऊंगा, ग्रांट कर दूंगा, उसे ज़रूर पूरा करूंगा। The Brahmin's happiness knew no bounds. The Brahmin, the Brahmin मतलब ब्राह्मण का हैप्पीनेस खुशी, हैप्पीनेस मीन्स खुशी, न्यू नो बाउंड्स, उस न्यू नो बाउंड्स मतलब यहाँ पे है कि उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा, उस ब्राह्मण की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। He said वह कहा, I am really grateful to you, For your presence. I am really, I am मतलब मैं, रियली सचमुच, ग्रेटफुल बहुत आभारी हूँ, ग्रेटफुल मीन्स आभारी, कृतज्ञ होना, टू यू आपका, फॉर योर प्रेजेंस आप यहाँ पे, मैं आप आभारी हूँ कि आप यहाँ पे प्रस्तुत हुए हैं। प्रेजेंस मतलब प्रस्तुत होना, प्रस्तुत हुए हैं। आई रिक्वेस्ट यू, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, आई रिक्वेस्ट यू मतलब प्रार्थना करता हूँ आपसे, प्लीज़ कृपया, offer me something, offer me, offer मतलब देना, मी मतलब मुझे, समथिंग कुछ, मुझे कुछ दीजिए। That I can be wealthy and prosperous, that की आई कैन बी वेल्दी, मैं मतलब धनी हो जाऊँ, वेल्दी मतलब धनी होना, आई कैन बी, बी मतलब होना, कैन मतलब मैं धनी हो जाऊँ, एंड प्रॉस्पेरस संपन्न हो जाऊँ, वेल्दी एंड प्रॉस्पेरस मतलब धनी और संपन्न हो जाऊँ। And thus I will be able to lead a comfortable life, and और दस इस प्रकार, आई विल बी एबल मैं योग्य हो जाऊं, टू लीड एक ले जाने के लिए, a comfort, a comfortable life, comfortable आरामदायक जीवन, मतलब मुझे धनी और संपन्न कर दीजिए इतना कि मैं अपना एक सुखी जीवन जी सकूं। Then the god Lord Shiva said, फिर भगवान लॉर्ड शिवा शंकर भगवान ने कहा, I grant your prayer, I मैं ग्रांट तुम मतलब मानता हूँ, योर प्रेयर तुम्हारी प्रार्थना को। एट फर्स्ट सबसे पहले, you have to take bath, you have to take bath तुम्हें सबसे पहले नहाना होगा, टू टेक बाथ मतलब नहाना, तुम्हें नहाना होगा। Then you must shave your head, फिर यू मस्ट, मस्ट मतलब अवश्य, शेव मतलब मुंडन, मुंडन मतलब क्लीन करना, सेव योर हेड फिर तुम्हें अपने सर अपना मुंडन करवाना होगा, मतलब अपने बाल सर के बाल को हटाना पड़ेगा। And hide behind, hide means छुपना, बिहाइंड पीछे, the bushes near your hut, bushes मतलब झाड़ियाँ, नियर हट पास, नियर मीन्स पास, your hut near your hut तुम्हारे हट झोपड़ी, हट मीन्स झोपड़ी के पास में ही तुम्हें छिपना पड़ेगा। देन एनी बेगर, फिर एनी, देन मीन्स फिर एनी बेगर कोई भी beggar, who comes in this way, who comes यहाँ पे जो है, हु मीन्स यहाँ पे जो का सेंस है, जो आएगा, कम्स मतलब आएगा, इन दिस वे रास्ते में, यू मस्ट, यू तुम, मस्ट अवश्य, हिट मारोगे, हिम उसे मारोगे, with a stick, with a stick मतलब छड़ी के, छड़ी मतलब छड़ी के मदद से उसे मारोगे, स्टिक मतलब छड़ी या डंडा, यहाँ पे स्टिक मतलब छड़ी या डंडा। As soon as You hit the beggar as soon as मतलब ज्यों ही, यथाशीघ्र ही मतलब तुरंत जल्द ही, एज सुन एज मतलब समझ लीजिए ज्यों ही, यू हिट द बेगर तुम मारोगे बेगर को, भिखारी को, he will form into a gold statue. He will वह हो जाएगा, फॉर्म मतलब फॉर्म मतलब बदल जाना, एक अलग फॉर्म में, एक अलग अवस्था में हो जाना, इनटू में अ गोल्ड स्टैचू वह एक आ, सोने के स्टैचू में बदल जाएगा, एक सोने की मूर्ति में बदल जाएगा। फॉर्म मतलब एक अवस्था में बदलना, बदल जाएगा। The gold will be enough to make you wealthy. The gold सोना विल बी इनफ यह पर्याप्त होगा, इनफ मीन्स पर्याप्त होना, पर्याप्त होगा, बी मतलब होना, टू मेक मतलब तुम्हें बनाने के लिए, टू मेक यू तुम्हें बनाने के लिए, वेल्दी धनी बनाने के लिए इतना ये गोल्ड तुम्हारे लिए पर्याप्त होगा। सेइंग इट यह कहकर the god Lord Shiva vanished from there यह कहकर भगवान शंकर वैनिश्ड, वैनिश्ड मतलब गुम हो जाना, मतलब धूमिल हो जाना, डिसअपियर हो जाना, फ्रॉम देयर, फ्रॉम देयर मतलब वहाँ से। इतना कहकर भगवान जी क्या हो गए, मतलब गायब हो गए इतना कह के शंकर भगवान, वैनिश्ड मतलब गायब होना। तो फिर आगे क्या हुआ? नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह, the poor Brahmin got up early from his bed. अगली मॉर्निंग द पुअर ब्राह्मण गरीब ब्राह्मण, गॉट अप, गॉट अप मतलब गेट अप, गेट अप का पास्ट टेंस से गॉट अप मतलब उठ जाना, गेट अप जल्दी उठ जाना, अर्ली, अर्ली मीन्स जल्दी, प्रातः, फ्रॉम हिज बेड अपने बेड से, अपने बेड से वह बहुत जल्दी मॉर्निंग में उठ गया सुबह। And after taking his bath, and और आफ्टर बाद, टेकिंग हिज बाथ वह अपना स्नान किया। He went to pray Lord Shiva वह भगवान की प्रार्थना किया, प्रार्थना करने गया। Then he asked a barber to visit him. Then फिर ही आस्क्ड मतलब बुलाया, पूछा, a barber to visit him एक बार्बर को अपने यहाँ बुलाया, विजिट मतलब बुलाना। When the barber came he told him to shave off his head. When जब द बार्बर जो नाई था, बार्बर मीन्स नाई, जो नाई था, केम आया, ही टोल्ड हिम वो ब्राह्मण ने उससे कहा, to shave off his head वो उसके उसके शेव ऑफ मतलब उसका मुंडन करने के लिए, उसका बाल हटाने के लिए उससे कहा। The barber was surprised and thought, जो द बार्बर जो नाई था, था वाज मतलब था, सरप्राइज मतलब आश्चर्यचकित हो गया, एंड थॉट और सोचा, जो नाई था वो क्या हो गया, आश्चर्यचकित होके सोचने लगा। क्या सोचा? Why the Brahmin was shaving off his head, Shaving of his head why the Brahmin, क्यों ब्राह्मण अपना सर को क्या, सर अपना मुंडन क्यों करवा रहा है, मतलब वो सोचने लगा कि ये ब्राह्मण अपना मुंडन क्यों करवा रहा है। He became very curious and to know the reason after shaving, after shaving he become, वह ही मतलब वह बिकेम मतलब हो गया, वेरी मतलब बहुत, क्यूरियस, क्यूरियस मतलब जिज्ञासु हो गया, जानने के लिए इच्छुक हो गया, एंड और टू नो, टू नो ये मतलब ये नो मीन्स जानने के लिए, द रीज़न कारण, इसका कारण जानने के लिए कि वो ब्राह्मण क्यों टकला हो रहा है, इसका कोई वजह है, वो जानने के लिए बहुत इच्छुक, इच्छुक हो गया। उसका जो मुंडन कराने के लिए क्यों, मतलब उसके लिए बहुत इच्छुक हो गया। He kept watching the Brahmin behind a tree. He kept मतलब वहाँ वो चुपचाप जाके ये पेड़ के पीछे जाके ये ब्राह्मण, ब्राह्मण को वो क्या ध्यान से देखने लगा। बिहाइंड मतलब पीछे, मतलब पेड़ के पीछे जाके वो चुपचाप खड़ा हो गया और ये सब चीज़ें चुपचाप वो देखने लगा। तो आगे पढ़ते हैं। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, the poor Brahmin picked up a stick. आप कुछ समय बाद गरीब ब्राह्मण पिक्ड अप मतलब लिया, लिया, पिक्ड अप मतलब हाथ में लिया, लिया अ स्टिक एक छड़ी, उसने एक छड़ी या डंडा लिया, एंड और took his position behind a bush. And took, took मतलब लिया, हिज पोजीशन अपनी पोजीशन लिया, बिहाइंड द बुश जहाँ पे झाड़ी थी उसके, उसके पीछे वो चुपचाप जाके अपनी पोजीशन लेके खड़ा हो गया वो ब्राह्मण। ये सब तो कौन देख रहा था, वो नाई देख रहा था। सून जल्द ही, he found that beggar was coming that way. Soon मतलब जल्द ही, ही फाउंड पाया, वह पाया, दैट कि beggar was coming that way, वो भिखारी आ रहा है उस रास्ते में, वो वो एक कोई भिखारी उस रास्ते में आ रहा है, ब्राह्मण ने उसे देखा। The Brahmin hit hard on his head and the beggar formed. ब्राह्मण ने क्या किया, हिट मारा, हार्ड जोर से, ऑन हिज हेड उस बेगर के सर पे मारा, एंड द बेगर फॉर्म्ड और जो भिखारी था फॉर्म्ड मतलब बदल गया, किसमें बदल गया देखते हैं, into a gold statue, into में अ गोल्ड स्टेचू एक सोने की मूर्ति में वो बदल गया वो जो भिखारी। The Brahmin took that gold statue into his home so that no one could see the statue. The Brahmin वो ब्राह्मण टुक लिया कि गोल्ड स्टेचू, वो गोल्ड जो मूर्ति थी सोने की मूर्ति, इनटू हिज होम अपने घर में लेके चला गया। So that, so that no one could see the statue कि वो, वो मूर्ति को कोई भी देख ना सके, उस स्टैचू को कोई भी देख ना सके, उससे पहले वो उस मूर्ति को तुरंत ही वो लेके घर चला गया।
The barber watched everything, जो नाई था वाच्ड, वाच्ड मतलब देख, वा देखना, एवरीथिंग हर चीज़ देख रहा था। And become very happy, become मतलब हो गया, वेरी बहुत खुश हो गया। जो नाई था वो सब ये सब चीज़ें देख रहा था और वो देखकर ये सब चीज़ों को क्या हो गया, बहुत खुश हो गया। He thought if he could intimate it, he thought वह सोचा, इफ़ यदि, he could intimate, he could intimate, intimate मतलब सूचित करना, बताना, पर वहाँ पे यहाँ पे ये इंटीमेट का वो मतलब नहीं, यहाँ पे अतरंग चीज़ मतलब ये जो चीज़ है अतरंग, इंटीमेट मीन्स यहाँ पे अतरंग, ये जो चीज़ें हैं वो इंटीमेट जो चीज़ें हुई हैं वो अगर वो करे, he will be wealthy and prosperous like the Brahmins. He will be वह, ही विल बी वह हो जाएगा, वेल्दी मतलब धनी, एंड एंड प्रॉस्पेरस और संपन्न, लाइक द ब्राह्मण ब्राह्मण के जैसा। Soon he rushed to his home and took a stick. Soon जल्द ही, जल्द ही, ही रश्ड टू मतलब जल्द ही वो घर के, रश्ड मतलब जल्दी ही, टू हिज होम वो अपने घर की तरफ गया, एंड और टुक अ स्टिक एक स्टिक लिया, एक डंडा लिया, एक छड़ी ली। Before taking the stick he had done the same as the Brahmin. Before taking मतलब लेने से पहले, बिफोर टेकिंग द स्टिक डंडा लेने से पहले, बिफोर मतलब पहले, he had done, he had done मतलब उसने किया, द सेम उसने वैसा ही किया, एज द ब्राह्मण जैसा कि ब्राह्मण ने किया था, एज मतलब जैसा ब्राह्मण ने किया था। When a beggar came in front of his house, when जब अ अ बेगर एक भिखारी, came in front of his house, के मतलब आया, in front of his house उसके घर के सामने, फॉर आल्म्स, आल्म्स मतलब भीख, आल्म्स मतलब भीख मांगना, and he hit hard on his head, and और ही हिट वह मारा, हार्ड जोर से, ऑन हिज हेड उसके सर पे। In no time the beggar died. In no time कुछ समय मतलब समय, इन नो टाइम्स मतलब समय ही नहीं लगा, द बेगर डाइड वह मर गया। Soon many people assembled and caught in red hand the barber. Soon जल्द ही, मैनी पीपल बहुत से पीपल मतलब वहाँ के लोग, असेंबल्ड, असेंबल्ड मतलब जमा हुए, इकट्ठा हुए, असेंबल्ड मतलब जमा हुए, एंड कट मतलब पकड़, पकड़ना, यहाँ कैच, कैच, यहाँ कैच का पास्ट टेंस है, पकड़े, पकड़े, इन रेड हैंड रंगे हाथ, इन रेड हैंड मतलब रंगे हाथ, द बार्बर नाई को। He was accused of killing the beggar. He was accused of, accused मतलब दोषी होना, वो किसका दोषी था, भिखारी के मारने का दोषी था, मतलब उसने भिखारी को मारा था, इसका वो दोषी था। अक्यूज्ड मतलब दोषी।
The barber was presented before the king. नाई को वाज, जो बार्बर में नाई वॉज था, प्रेजेंटेड मतलब प्रस्तुत किया गया, बिफोर द किंग राजा के सामने, उस नाई को राजा के सामने लाया गया। एंड द किंग अनाउंस्ड, फिर राजा ने घोषणा किया, अनाउंस्ड मतलब घोषणा की, क्या घोषणा किया? द किंग अनाउंस्ड, राजा ने घोषणा किया, that he must be sentenced to death, he must be sentenced to death, यह घोषणा किया, ही मस्ट बी इसे मतलब ये घोषणा किया, ही मस्ट बी उसे अवश्य सजाए मौत दी जाएगी। The greedy barber fell into cry. The greedy, greedy means लालची, लालची नाई क्या हो गया, फेल इनटू क्राई रोने लगा, मतलब फेल इनटू क्राई मतलब रोने लगा। ही रियलाइज्ड वह महसूस किया, हिज मिस्टेक अपनी गलती को। ओवर एम्बिशन, ओवर एम्बिशन मतलब अति महत्वाकांक्षी, मतलब म-, एम, बहुत बड़ा लक्ष्य रखने वाला। Was the cause of his downfall, उसने वो अति महत्वाकांक्षी हो गया था, मतलब वो म-, अपने, अ, अ, एम्बिशन के पीछे मतलब अंधा हो गया, इस वजह से क्या हुआ, was the cause of his downfall, cause मतलब कारण, डाउनफॉल मतलब पतन, और उसकी अति महत्वाकांक्षा ही उसके पतन का कारण बनी। हाँ, so it can be remembered, so इसलिए इट कैन बी रिमेम्बर्ड, यह हमेशा याद रखना चाहिए, रिमेम्बर, रिमेम्बर्ड मतलब याद रखना, दैट की अ लिटिल नॉलेज, थोड़ा ज्ञान, लिटिल मतलब थोड़ा ज्ञान, is a dangerous thing, is a dangerous thing बहुत ही खतरनाक चीज़ होती है। जिस चीज़ का हमें कम ज्ञान हो वो चीज़ क्या होती है, बहुत ही खतरनाक होती है। अतः उस चीज़ को, उ, उ, वो चीज़ अगर हमको उसका पूरा ज्ञान नहीं है तो वो चीज़ में हमें कभी भी हाथ नहीं डालना चाहिए, हमें पूरा ज्ञान प्राप्त करके ही वो चीज़ को सोचना या समझना चाहिए, क्योंकि अधूरा ज्ञान नाश का कारण बनता है। आधा ज्ञान, आधा ज्ञान से हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं, बल्कि हम पीछे ही पीछे पीछे चले जाएंगे। इसलिए हमें कोई भी चीज़ की सच्चाई पूरी जाननी चाहिए, न कि आधी जानकर उस चीज़ को, अ, उस चीज़ को सच समझ लेना चाहिए। तो आई होप आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो और आपको कुछ सीखने को मिला हो। तो इसमें का अगर कोई भी वर्ड आपको नहीं समझ में आया हो या मैंने अच्छे से नहीं समझाया है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.